Hello students, welcome you all to BYJU'S Exam Prep. तो स्टूडेंट्स, अभी आप लोगों के जैसे फीडबैक्स मिले हैं तो यहाँ पर कुछ चैलेंजिंग क्वेश्चंस हैं एंड कुछ वो क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों को चैलेंज नहीं करने हैं, राइट। सो कौन कौन से क्वेश्चंस चैलेंज कर सकते हो आप लोग to claim for CSIR June 2023 chemical science exam, right. तो जल्दी से चलते हैं एंड हम यहाँ से डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले a little bit introduction about myself. Myself Rekhanshu Singh, your Chemical Science faculty, right. तो चलिए, एक क्वेश्चन आईडी आप लोगों की ये मुझे यहाँ पर मिली है, जरा मैं इसे हाईलाइट कर दूं इधर। तो देखिए ये वाला जो क्वेश्चन आईडी है 701052, राइट। इसमें क्या दिक्कत है इस क्वेश्चन में? आ, आ, कई सारे स्टूडेंट्स ने भेजा मैम इसे क्लेम कर सकते हैं। तो हाँ देखिए, इसमें आप जरा देखिए, आपको तीन प्रोसेसेस मार्क करके दिए हुए हैं, process A, B and C, and आपको बताना है कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा, राइट। तो अगर हम देखें यहाँ पर ए को, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, जब हम S1 से T2 जाएंगे, राइट, सिंगलेट से जब ट्रिपलेट जाते हैं तो इस प्रोसेस को हम इंटर सिस्टम क्रॉसिंग बोलते हैं, दैट इज ISC, राइट। तो अगर इसे देखते हैं तो यहाँ से 2 एंड 4 क्वेश्चन ऑप्शन हमारा सही हो सकता है, 1 एंड 3 बिल्कुल गलत हो गया, राइट। देन अगला देखिए यहाँ पर, देखिए सेकंड में यहाँ पर क्या लिखा है, बी को फॉस्फोरेसेंस लिखा है एंड सी को फॉस्फोरेसेंस लिखा है, एंड यहाँ पर बी को फ्लोरोसेंस लिखा है एंड सी को फॉस्फोरेसेंस। तो देखिए यहाँ पर अगर हम इन क्वेश्चंस को करेक्ट करते हुए देखेंगे, इन क्वेश्चंस के, इन स्टेट, इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखेंगे तो T2 से अगर T1 जाना है तो सेम स्टेट में मूवमेंट है तो ये फॉस्फोरेसेंस नहीं होगा। फॉस्फोरेसेंस का प्रोसेस कौन सा होगा, जब हम T1 से S0 जाएंगे, so this is the kind of radiative process, right. तो ये क्या है, अपना रेडिएटिव प्रोसेस होता है। ट्रिपलेट से हम ग्राउंड स्टेट ऑफ सिंगलेट जाते हैं, तो यानी कि सी वाला प्रोसेस तो अपना फॉस्फोरेसेंस है, ये करेक्ट है। बट बी यहाँ पर देखिए, अगर आप इतनी कॉमन सेंस लगाकर करते तो उस हिसाब से आपका ऑप्शन नंबर 4 था, था सेकंड आपका अगेन गलत हो जाता। बट देखिए यहाँ पर बी को फ्लोरोसेंस लिखा हो गया है, राइट। बी ऑप्शन आपका अगर इन सब ऑप्शंस में से बेस्ट बताना है तो आपका फोर्थ ऑप्शन बेस्ट है, बट यहाँ पर बी को फ्लोरोसेंस गिवन है। T2 से T1 जाना, जब हम S2 से S1 या T2 से T1 जाते हैं तो ये क्या कहलाते हैं, प्रोसेस IC कहलाते हैं, that is internal conversion. And यहाँ पर इसका नाम क्या दे रखा है, फ्लोरोसेंस दे रखा है। और फ्लोरोसेंस कैसा प्रोसेस होता है, रेडिएटिव प्रोसेस होता है, जहां पर रेडिएशन का एमिशन होता है। तो इस वजह से ये बी फ्लोरोसेंस नहीं होगा, आपका आईसी होगा। तो ये वाला क्वेश्चन आप क्लेम कर सकते हैं, राइट। एक ये क्वेश्चन आपका हो गया। दूसरा क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन एक स्टूडेंट ने जो आपके फीडबैक मिला कि मैम ये वाला क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन को प्लीज क्लेम ना करें और अपने 200 रुपए बचा लें, राइट। 200 रुपए आपके हर एक क्वेश्चन को क्लेम करने के लिए लगेंगे, ये बात ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप लोग देखें जरा, जो ट्रांजिशन स्टेट थियरी है, मैंने आपको बताया था कि अगर कोई नॉन लीनियर मॉलिक्यूल है तो vibrational degree of freedom generally कैसे निकालते हैं नॉन लीनियर मॉलिक्यूल के लिए, थ्री एन माइनस सिक्स करके, राइट।
बट ट्रांजिशन स्टेट थियरी क्या कहती है कि एक लूज डिग्री ऑफ फ्रीडम की वजह से ये डिसोसिएशन होता है from the activated complex to the product. तो हम उस एक डिग्री ऑफ फ्रीडम को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो three N minus six minus one, तो कितने वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम हमें मिलते हैं, थ्री एन माइनस सेवन। तो जिन्होंने थ्री एन माइनस सिक्स का करा है और कह रहे हैं कि मैम इसे क्लेम कर सकते हैं नहीं, तो ये ऑप्शन आपका गलत है, थ्री एन माइनस सेवन ही इसका करेक्ट जवाब होगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन सेवन जीरो ट्रिपल वन एट, ये वाला क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर दिसंबर नेट दिसंबर 2016 में भी आया हुआ सवाल है, राइट। यहाँ पर आपको रेट इस तरीके से मेंशन है, K into charge of cation, then यहाँ पर प्लस वन है, यहाँ पर क्या है अनायन का चार्ज माइनस टू है एंड प्लस वन है। आपको गिवन है कि जो रेट कांस्टेंट है for ionic strength of 16 mole per litre and 9 mole per litre क्या है, K1 and K2 से रिप्रेजेंट किया है। तो आपको log K1 by K2 निकालना है in terms of Debye Huckel constant B, right. ये 4 नंबर का सवाल है नेट में। तो देखिए इसका सोल्यूशन कैसे होगा, ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को क्लास में भी कराया हुआ है वैसे तो। देखिए log of K by K naught, ये फॉर्मूला लिखवाया था, this is equal to what, twice of your, uh, Debye Huckel constant. तो यहाँ पर उसे ए से रिप्रेजेंट ना करके इन्होंने बी से रिप्रेजेंट किया है, तो ये एक स्लाइट ऑल्टरेशन है, वो उन्होंने चार्ज वो क्या लिया है, सिंबल क्या लिया है, उन पे डिपेंड करता है। प्लस अगर तीन कैटायन, मैंने बताया था तीन आयंस होंगे तो A into B, then A into C, B into C, then A into C, इस तरीके से निकाल लेंगे इसे, राइट और रॉन्ग। एंड इसके बाद आ जाएगा आपका रूट ऑफ आई। तो देखिए यहाँ पर आपके पास कौन कौन से आयंस हैं, प्लस वन चार्ज है एक पर, एक पे माइनस टू है और तीसरे पे भी क्या है, प्लस वन है। तो जब आप ट्वाइस ऑफ बी करेंगे तो, अ, एक कैटायन देखिए यहाँ पर क्या है आपका, जरा क्वेश्चन में देखिए, प्लस वन, बी क्या है माइनस टू चार्ज रख रहा है और सी का चार्ज कितना है प्लस वन। तो जरा यहाँ पर करेंगे तो one into minus two, right, plus इधर कितना आएगा आपका बी इंटू सी, तो minus two into plus one, and यहाँ पर करेंगे तो कितना आएगा आपका इधर से, अ, प्लस वन इंटू वन, तो ये वन आ जाएगा एंड यहाँ पर बाहर है रूट आई। क्लियर है? तो देखिए यहाँ से फॉर्मूला क्या बन जाएगा, two B into minus two minus two, तो minus four plus one minus three आ जाएगा एंड रूट आई। तो ल-, यहाँ से आपकी log k by k naught की वैल्यू कितनी बन जाएगी, this will be equal to minus six B into root I, yes और नो। तो अब देखिए जब आयनिक स्ट्रेंथ आपकी, देखिए दो आपको केसेस गिवन है, जब आयनिक स्ट्रेंथ आई वन है तब के वन रेट कांस्टेंट है और जब आई टू है तो रेट कांस्टेंट कितना है, के टू है। तो log K one by K naught आप सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, minus six B root I. तो देखिए के वन कब है, जब आपकी आयनिक स्ट्रेंथ कितनी है 16 मोल पर लीटर है, तो यहाँ पर रूट सिक्सटीन लिख दें, एंड के टू कितनी है देखिए log K2 by K naught, यहाँ पर आयनिक स्ट्रेंथ कितनी है आपकी, 4 है, राइट, सॉरी 9 मोल पर लीटर है, यहाँ पर कितनी है, ये 4 नहीं है 9 है, कितना है, 9 मोल पर लीटर है, राइट। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे यहाँ से तो log K1 by K2 बताना है, log K1 by K2। तो यहाँ से देखिए आप क्या करेंगे, सिंपली ए इक्वेशन को माइनस कर देंगे 2 से, तो log A minus B, log A by B हो जाएगा, तो K1 by K2 आ जाएगा। तो यहाँ क्या बचेगा, minus six B root sixteen minus root nine. तो जरा इसे सॉल्व कर लो, root sixteen minus root nine कितना बनेगा, four minus three that is one, तो वैल्यू आ जाएगी माइनस सिक्स बी। तो जो डी बाय हकल कांस्टेंट के साथ जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, माइनस सिक्स, ये आपका आंसर बनेगा यहाँ से। एंड ये आंसर यहाँ पर इन ऑप्शंस में गिवन ही नहीं है, राइट। तो ये वाली चीज आपको यहाँ पर आप क्लेम कर सकते हैं। तो ये दो क्वेश्चंस हैं जो आप लोग क्लेम कर सकते हैं। बाकी अपना फीडबैक जो मुझे लगे मैंने आप लोगों को बताए। अब आपका जो भी फीडबैक है मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एंड ये वाला क्वेश्चन 1055 ये सही है, इसे क्लेम करना, इसे क्लेम मत करना एंड अपने पैसे बचा लेना इस क्वेश्चन के केस में, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एंड वीडियो का जो भी फीडबैक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मुझे जरूर बता दे कमेंट सेक्शन में। Thank you all and keep learning.